जिले में बहुत सी जगा पर जिसमें फरोशी का दंदा चल रहा था जिसको लेकर आम जन बहुत ही पहले से परिशान था लेकिन किसी के पास हिम्मत नहीं थी कि कोई इसका विरोध कर सके अच्छे अच्छे घरों के लोग उस गली में भी अपने बच्च वा पत्नियों को जाने नहीं देते थे लेकिन कोचिंग सेंटर के माध्यम से युवापीडी अंदिकार की तरफ जा रही है जिसका मुख्य कारण उनके परिजन है क्योंकि जब बेटी कोचिंग जाती है तो क इसकी कर दोट कोचिंग की समय सीमा होती है कि कृल घटे से दो घंटे टीचर द्वारा पढ़ाया जाएगा लेकिन घर से आने के बाद चार घंटे तक जब लड़कीगर नहीं पहुशती है लेकिन जब घर जाती है तो माँ पूशती है कि इतनी देर कहां रहती हो तो को सिक्षा के लिए खुली छूट देते हैं तो उनका उसी समय सीमा पर भी ध्यान देना चाहिए आखिर रोजाना मेरी बेटी लेट घर पर क्यों आती है